Hi friends, welcome to my Gi Tube channel. आज के शुरू में आपको बताने वाला हूँ how to download Aadhaar enrolment और करेक्शन फॉर्म ऑनलाइन। आप ये आधार का एनरॉलमेंट फॉर्म यानी correction form, update request form किस तरह से ऑनलाइन डाउनलोड करते हैं वो आज हम इस वीडियो में देखेंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे Gi Tube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए इसी तरह के इंटरेस्टिंग और लेटेस्ट वीडियोस देखने के लिए। तो चलिए इस वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आप अपने मोबाइल या कंप्यूटर लैपटॉप में गूगल क्रोम को ओपन कर लें। इसके बाद आप यहाँ पर टाइप कर लें download certificate for Aadhaar enrolment update, इस पर क्लिक करें। ये आप टाइप कर दें सर्च में, उसके बाद एंटर कर दें। उसके बाद थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे, ये सेकंड ऑप्शन दिख रहा है download certificate for Aadhaar enrolment update form PDF, इस पर क्लिक करें। इसके बाद थोड़ा स्क्रॉल डाउन हो जाए, यहाँ पे आप देख सकते हैं डाउनलोड क्लिक here, इस पर क्लिक करें। जैसे उस पर क्लिक करेंगे एक पीडीएफ फाइल डाउनलोड होगी, मैं आपको बताऊंगा उसको। ये देखिए टोटल सिक्स पेजेस हैं और ये फर्स्ट पेजेस में क्या लिखा हुआ है यहाँ पे आप देख सकते हैं, proof of identity documents containing name and photo, यानी प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी, अगर आप अपना आइडेंटिटी चेंज करना चाहते हैं तो ये वैलिड डॉक्यूमेंट्स हैं, ये आपको शो करना होगा चेंज करने के लिए या अटैच करना होगा। और दूसरा है proof of proof of relationship documents containing name of applicant and name of head of family, यानी proof proof of relationship change करने के लिए आपको ये मल्टीपल ऑप्शंस हैं यहाँ पे वन से लेके फोर्टीन तक, आप इसमें से कोई भी एक ऑप्शन, कोई भी एक डॉक्यूमेंट शो कर सकते हैं चेंज करने के लिए। और उसके बाद डेट ऑफ बर्थ अगर आपको चेंज करना है तो ये वन से लेके फिफ्टीन तक हैं डॉक्यूमेंट्स, कोई भी एक अटैच करें आप, कोई भी एक शो करें तो आपका डेट ऑफ बर्थ चेंज हो जाएगा। और नेक्स्ट है प्रूफ ऑफ एड्रेस, ये लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स हैं वन से लेके फोर्टी फाइव तक, इसमें से कोई भी एक डॉक्यूमेंट्स इनफ है चेंज करने के लिए आपको एड्रेस। और ये है main important thing form, certificate for Aadhaar enrolment update form. ये फॉर्म है उन लोगों के लिए जिसके पास कोई भी प्रूफ नहीं है एड्रेस चेंज करने का, नेम चेंज करने का। अगर आपके पास कोई प्रूफ नहीं है तो आप ये फॉर्म को यूज़ कर सकते हैं। जैसा एग्जांपल, अगर आपने अपना एड्रेस चेंज किया हुआ है और आपका न्यू एड्रेस पे कोई भी आपके पास डॉक्यूमेंट नहीं है, तो अगर आपको चेंज करना है अपने आधार में तो वो किस तरह करें। अगर आप एनरोलमेंट सेंटर आधार सेवा केंद्र जाएंगे तो वो मांगेगा आपको प्रूफ दो न्यू एड्रेस का। अगर आपके पास न्यू एड्रेस का कोई प्रूफ नहीं है तो आपको ये बहुत हेल्पफुल होगा ये फॉर्म। ये फॉर्म आपको मैनुअली फिल करना होगा, उसके बाद आपको अप्रूव्ड ऑथोराइज पर्सन के पास जाके अटेस्टेशन करवाना होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये डिटेल्स हैं फॉर्म फिल करने के। फर्स्ट है ऊपर से डेट, मंथ, ईयर, ये आपको टाइप करना है, ये आपको लिखना होगा मैनुअली। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्रैकेट में लिखा हुआ है to be valid for three months from date of issue, यानी आप अगर डेट लिख देंगे इसमें फर्स्ट जनवरी फर्स्ट और मंथ में जनवरी या ज़ीरो वन और ईयर लिखेंगे ट्वेंटी ट्वेंटी टू। तो ये थ्री मंथ तक यानी थर्टी फर्स्ट मार्च तक वैलिड रहेगा। तीन महीने के बिटवीन में आप कभी भी ये अप्लाई कर सकते हैं, कभी भी ये अपलोड कर सकते हैं डॉक्यूमेंट चेंज करने के लिए। उसके बाद है आपको अपडेट रिक्वेस्ट पे टिक मार्क देना होगा। उसके बाद आपका आधार नंबर लिखें, उसके बाद फुल नेम लिखें आपका जो आधार नंबर पे है। उसके बाद केयर ऑफ में क्या है, आपका अगर फादर नेम है तो फादर नेम लिखिए या हस्बैंड नेम है तो हस्बैंड नेम लिखिए, करेक्ट नेम लिख दिए। उसके बाद हाउस नंबर है, स्ट्रीट रोड है, लैंडमार्क है, एरिया है, village, post office name, district है, स्टेट है, पिन कोड है, डेट ऑफ बर्थ आपकी और आपकी सिग्नेचर यहाँ पे चाहिए बॉक्स में। और ये जो राइट साइड में दिख रहा है रेस रेसिडेंट्स रिसेंट कलर फोटोग्राफ, यहाँ पे आपको फोटोग्राफ चिपकाना होगा। फोटोग्राफ जैसे ही आप इस पर अफिक्स करेंगे तो उसी फ़ोटो पे पर आपको एक स्टैम्प लेना होगा ऑथोराइज पर्सन का। वो ऑथोराइज पर्सन कौन है मैं आपको यहाँ बताऊँगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं गजेटेड ऑफिसर ग्रुप ए है, विलेज पंचायत हेड और मुखिया। नंबर तीन है गजेटेड ऑफिसर ग्रुप बी, उसके बाद है M P, M L A, M L C, municipal councillor, उसके बाद है तहसीलदार, उसके बाद है head of recognise educational institution. Head of recognise education institution यानी प्रिंसिपल, जो स्कूल कॉलेजेस के प्रिंसिपल होते हैं ये उसमें आ जाते हैं। और superintendent, warden, matron, head of institution of recognise shelter homes, E P F O officer, ये ऑथोराइज पर्सन है। इन इनमें से किसी एक का भी आप अटेस्टेशन ले सकते हैं। फोटोग्राफ पे आपको एक स्टैम्प चिपकाना होगा, स्टैम्प मारने के बाद एक फ़ोटो पे ही हाफ साइन करना होगा। और इसके बाद यहाँ पे नीचे देख सकते हैं आप certifies detail to be filled by the certifier only, यानी जो आपको अटेस्टेशन कर रहा है, जो आपको अप्रूव कर रहा है ये रिक्वेस्ट, उसका यहाँ पे आपको नेम लिखना होगा या आप वही लिखना होगा जो आपको अटेस्टेशन कर रहा है उसी ने उसी को लिखना होगा। यहाँ पे देख सकते हैं ब्रैकेट में लिखा हुआ है to be filled by the certifier only, यानी जो आपको सर्टिफाई कर रहा है वही अपने हाथ अपने मैनुअली हैंड से लिखेगा वो। तो उसका नाम है, उसके बाद डिजिग्नेशन, उसके बाद ऑफिस एड्रेस, उसके बाद contact contact number, mobile number. उसके बाद आपको यहाँ पे टिक मार्क देना होगा, या गजेट ऑफिसर विलेज पंचायत दिया है ना, तो आपको कौन सा ऑथराइज पर्सन है उसको एक टिक मार्क देना होगा कि आपने इसका अटेस्टेशन लिया हुआ है। उसके बाद यहाँ पे चेकलिस्ट फॉर सर्टिफायर, यहाँ पे टिक मार्क दे दें, पूरे बॉक्सेस पे टिक मार्क दे दें। और यहाँ पे signature and stamp of the certifier लिखा हुआ है, इसके ऊपर आप उनका एक स्टैम्प ले लें और सिग्नेचर ले लें, तो ये आपका काम हो जाएगा। तो आप इसी यही पेज को आप स्कैन कर लें। स्कैन करने के स्कैन करने के बाद आप अपना ऑनलाइन ही अपना रिक्वेस्ट डाल सकते हैं, या आप आधार सेवा के अंदर जाके ये शो कर सकते हैं कि मुझे एड्रेस चेंज करना है। ये एक वैलिड प्रूफ है। तो ये प्रूफ उन लोगों के लिए है जिसके पास कोई एक डॉक्यूमेंट नहीं है न्यू एड्रेस चेंज करने का, नेम चेंज करने का, तो उन लोगों के लिए ये चीज़ बहुत हेल्पफुल है ये फॉर्म। यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे भी है, एग्जाम्पल के लिए देख सकते हैं आप, डेट है, टिक मार्क दिया हुआ है, यहाँ पे स्टैम्प है, सिग्नेचर है। ये आपको हेल्पफुल होगा फिल करने के लिए डॉक्यूमेंट्स। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा तो please like, share and subscribe करना ना भूलें मेरे यूट्यूब चैनल का। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।